वाथ की दावाई रहां से मिलेगी हो थे ठीक है अच्छ रहां तो प्रादेश आप टाप आप एम घुता हो एम पता हो नियम को मतलम आओ। तो जाल लोग को सबस्ट करने दोगे जाला में एमाइब दोगी संदोटिए प्रशलों जाला जानों जाराओव कि वालग। जाले वह लोगाओ कि दोगी, जालना तोगाराओ रदेशन को हुआंच्छ तो धो बनिदो गाटना न जुआ पाराब आया हुआ आया हुआ है लुच्ट जाटना वा ही इसम를 दोदो को लिग जत्य है हम उमानिया ए早 एLP एम ढो एला बोप्र एक झाम न चाहिए झाला पथरी बाहर निकल जाए पिशाब के रास्ता है हाँ जी सर आपका नाम जी मेरा नाम खेतरपाल शर्मा सर बताएं यह जो मेडिकल केम्प लगाया गया फोज की जानब से इसके हवाले से बताएं सर आज मैं समझता हूं कि यह जो डिगवार तेडवां गाउं जो है आज हम यह स्टाब मेंबर हैं गल्फ है स्कूल तेडवां से दिगवार से जो है यहां पर भारतिय सेना की तर्व से एक ऑपरेशन स जो है वो आ रहे हैं यह लोगों की बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि इस सीमा वर्ती शेतर में यहां से लगबग जो बार्डर है वो आदा किलो मीटर से भी काम है और यहां पर इन लोगों के लिए इस परकार की सुईदा उपलावत करवाना मैडिकल फैसलिटी को उपल मैडिकल फैसलिटी जो है लेने के लिए जो जाना पड़ता है तो ऐसे समय में यहां पर आर्मी द्वारा जो है यह लगवाया गया यह लोगों के लिए बहुत बड़ा फाइदे मन्द है और लोग भी जो है बड़ी अच्छी तैदाद में आ रहे हैं और आपने यहां पर टो है दॉल जो ऑन गाड़ी टोजें समय समय पर ऑठी के लिए सिवल में स्भावना के लिए बहुत बफ़ड़े के लिए यहां पे आज आमी वालों ने एक मेडिकल केम्प लगाया है और यह बहुत अच्छी बात है बिकाज बॉर्डर में मुस्ली यहां पे वैसी फेसलिटीज नहीं दी जाती है या फिर एकसेसिबल नहीं होता है बॉर्डर की लोगों को कि वह डिस्ट्रक होस्पितल जा सकें या बड़ी किसी मेडिकल फेसलिटी में जा सकें और यहां पर अगर आर्मी वाले ऐसा को इनिशेटिव लेते हैं तो यह बहुत अच्छी बात है यहां पर हमारे डॉक्साब भी आए हैं दो सिवल डॉक्टर आए हैं और साथ पे आर्मी के डॉक्टर नहीं है तो किस तरीके की अलर्जिक पेशेंट्स हैं और दूसरा यहां पर गेस्ट्राइटिस के पेशेंट्स आपको जादा में लेंगे यहां के लोग डिस्टर फॉक्स्पिटल एक्सेबल ना होने की वज़े से वहां पर नहीं जा पाते हैं या पिर गाउं का थोड़ा सा आपको साइकॉलोजी इसी रहती है कि पास में आके घर के पास में आके अगर फैसेलिटी मिल जाए तो बहुत अच्छा बात है अधर्वाइस थोड़ा सा घर से दूर जाने में थोड़ा सा दिक्कत रहती है उन्हें अत्युक्त बताएं जो आज मेडिकल केंप लगा इसके हवाले से बताएं यह हमारे इंडियन आर्मी के तरफ से एक इनिशेटिव है कि हम इनके पास आएं जो हमारे पास नॉर्मली चेक अप कराने इतने दूर नहीं आ पाते हम फैंस के पास यह नॉर्मली शेटी में आके हमारे पास टेक अप नहीं करा पते हम लोग इनके पास आये हैं कुछ common बिमारियों के बारे में इनको बताने एक awareness फैलाने और इनको free or cost दवाईयां देने ताकि ये भी हमारे साथ उपर बढ़े आगे बढ़े तो किस किस तरीके की यहां पे लोगों में लक्षिन देखा गया है खास कर जो बिमारी है नॉर्मल स्किन रोग से लेकर के नॉर्मल खासी बुखार जो आजकल जो नॉर्मल फैला हुआ है इसके बारे में लोगों कम पता है हाईजीन के बारे में हम बता रहे हैं इनको कि हाई यही पताने आया इनको कि कब क्या करना है कैसे दूर रहना है सोशल डिस्टेंसिंग क्या है मास्क लगा करना क्या है हाथ साफ करते रहना क्या है